तो दोस्तों अगर आपके घर में भी बच्चे हैं और आप जाते हैं कि आप दूद को जादा देर तक गरम रख सकें और उसके साथ आप दूद को फटने से भी बचाएं तो यह वीडियो होनें वारी बहुत खास वीडियो में पुरा बना रही है वीडियो को पुरा दोस्तों आँ मनें इसका रिभी किया था और दोस्तों कर सकते हैं लेकिन ईपर समसे हो जाती है दोस्तों जादा देर TAK दूर रखने की वज़ेसे दूद फट वह जाता है तो हम उसे कैसे बचेक तुम्हें आज में इसी वीडियो में टिप्ट सेयर करने वाला है अगर चैनल पेली बारत चैनल को सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पर मिलती रही है दोस्त अगर आपके पास भी ऐसे को थर्मिश टेल है या कोई दूसरी कंपनी का थर्मिश टेल है और आप परिसान है कि उसमें आप दूद गरम करके रखत साथ के साथ उसको फटने से भी बचाए क्योंकि ये प्रोडेक्ट में मिल्टन का ज्यादा देर तक गरम तो ये रख सकता है ये 10-12 गंटे तक गरम उसको रख सकता है लेकि फटने से नहीं बचा सकता दोस्तों तो मैं आपके साथ आज इस वीडियो में टिप्स सेर करने व कर सकते हैं आप इलाईशी पाउडर डाले या कुछ दाने डाल दे तो 6-7 गंटे तक दूद आपका सेफ रहेगा ऐसे ही थर्मस्टील कोई भी थर्मस्टील आपके पास हो सकता है ज़रूर नहीं कि मिल्टन का बेस्ट क्वाल्टी होता है इसलिए मैं आपको रिक्मेंट कर जाके आप पर्चेस कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको 6-7 गंटे से भी ज्यादा देर तक अपना दूद सेफ रखना है और गरम के साथ सेफ भी रखना है उसको बचाना है फटने से तो उसके लिए आपको चाय की पत्ती के कुछ दाने डालने होंगे दोस्तों चाय की पत् इस चैनल पर मिलती रहती है चले दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियों तब तक देखते रहे हैं समीर दोज